Octavi OS का एक लेटेस्ट ऑफिशियल अपडेट आ चुका है हमारे Redmi के Note 10 Pro device के लिए और इसे फ़िलहाल मैं वन डे से यूज कर रहा हूँ। यहाँ पे क्या कुछ आपको परफॉर्मेंस, बग, बैटरी डिटेल देखने को मिलता है वो सब कुछ मैं शेयर कर दूंगा। और ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट करना ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम पे मिल सके। और बहुत सारे यूजर्स ये भी कंप्लेन कर रहे हैं कि आपके वीडियो का नोटिफिकेशन हमें नहीं मिल रहा है। अगर ऐसा है तो आप एक बार चैनल को अनसब्सक्राइब करो, दोबारा रीसब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना ताकि टाइम पे आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और इसके पहले कई सारे रोम्स के अपडेट आ चुके हैं जो कि एंड्रॉयड 12 के हैं और काफ़ी स्टेबल भी हैं, जिनका मैंने ऑलरेडी रिव्यू प्रोवाइड कर दिया है। तो आप मेरे प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हो टेक ऑफिस पे और इस सेकंड दोनों चैनल के ऊपर आपको बहुत सारे वीडियोज़ के लिंक मिल जाएंगे जो कि लेटेस्ट एंड्रॉयड 12 के थे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सपोर्ट दिखाने के लिए शेयर जरूर करना अपने दोस्तों के साथ। सबसे पहले आप देखोगे सेटिंग में इसका लुक थोड़ा डिफरेंट है बाकी अदर एंड्रॉयड 12 के कंपैरिजन में, क्योंकि हर बार ऑक्टावी कुछ ना कुछ डिफरेंट हमें प्रोवाइड करता है और फर्स्ट अपडेट में ही इतना कुछ डिफरेंट देखने को हमें मिल जाता है। जहाँ पे आपको अबाउट फ़ोन में Redmi Note 10 Pro लिखा हुआ मिलता है और इस पर जैसे हम टैप करेंगे बाकी अदर डिटेल्स देखने को मिल जाते हैं। और एंड्रॉयड वर्जन पे इन करते ही आपको ऑक्टावी के लोगों के साथ उसका नेम आपको देखने को मिलता है और ये 3.0 का अपडेट है। चेरिश OS भी 3.0 के साथ आया था जिसका मैंने वीडियो दिया है। यहाँ पे टैप करने के बाद आपको एंड्रॉयड 12 का लोगो दिखाई देगा क्लॉक के साथ, जिसे 12 करते हैं 12 शो हो जाता है। बाकी यहाँ पे आपको जो अक्टूबर 5 का दिखाई देता है सिक्योरिटी पैच, यहाँ पे मेंटेनर का नेम आपको देखने को मिलेगा, प्रिफ का कर्नल यहाँ पे यूज किया गया है। बाकी बैक की ओर चलते हैं तो आपको मिलता है सिस्टम, जहाँ पे आपको जेस्चर्स वगैरह के फीचर्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि आपको असिस्टेंट देखने को मिल जाएगा जो कि आप यहाँ पे यूज कर पाओगे। यहाँ पे आपको स्क्रीनशॉट का ऑप्शन देखने को मिलता है जो कि अच्छे से वर्किंग है और प्रीव्यू भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे नेप बार देखने को मिलता है, इसका भी प्रीव्यू आपको देखने को मिलता है। ओपन कैमरा का प्रीव्यू यहाँ पे मिसिंग है, तो यहाँ पे एक चीज़ है जो कमी दिखाई देती है। रीसेट का ऑप्शन है। यहाँ पे ट्यूनर की अगर बात करें तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ स्टेटस बार का ही ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। बैक की ओर चलते हैं तो यहाँ पे बैकअप का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, जहाँ पे जीमेल पे कई सारी चीज़ों का बैकअप कर सकते हो जो कि काफ़ी सही है। ऊपर आपको अकाउंट नेम देखने को मिलेगा, जिस पर टैप करते हैं आपका जो अकाउंट ओपन हो जाएगा, जहाँ पे मल्टी वगैरह आप यूज कर पाओगे। यहाँ पे डिवाइस इन्फो और यहाँ पे कनेक्टिविटी, यहाँ पे आपको सिस्टम सेटिंग्स ऐसे करके कैटेगरी किया गया है जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। तो यहाँ पे नेटवर्क वगैरह के ऑप्शन मिल जाते हैं, नोटिफिकेशन के अंदर वही सारे नोटिफिकेशन देखने को मिलेंगे और सेटिंग के आइकन सब कुछ अपोजिट है, तो बाकी तक कस्टम से थोड़ा सा इसे डिफरेंट रखा गया है जो कि थोड़ा अच्छा लगा मुझे। यहाँ पे बैटरी की डिटेल आपको देखने को मिल जाता है जिसमें कुछ खास नया नहीं है। उसके बाद साउंड के प्रोफाइल में नीचे कर आते हैं तो वही सारे ऑप्शंस है। यहाँ पे जो साउंड इफेक्ट हमें मिलता है वो नहीं दिया गया है, तो मे बी नेक्स्ट अपडेट में आ जाएगा। डिस्प्ले के अंदर आपको मिलता है नोटिफिकेशन से रिलेटेड ऑप्शंस वगैरह जो कि आप यहाँ पे यूज कर पाओगे, ऑलवेज ऑन वगैरह। तो यहाँ पे ऑलवेज ऑन काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं आता। और लॉकिंग और अनलॉकिंग का एनिमेशन भी आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे मिनिमम और मैक्सिमम आप सेट कर सकते हो।
साथ साथ टैप टू वेकअप भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो अगर हम टैप टू वेकअप यूज करें एओडी के ऊपर तो आप नोटिस करोगे ये काम नहीं करता है। तो अभी जितने भी टैप टू वेकअप आ रहे हैं एंड्रॉयड ट्वेल्व के, वो सिर्फ और सिर्फ आपको नॉर्मल तरीके से काम करता है, एओडी पे ये काम नहीं करता। तो अगर हम यहाँ पे ऑफ करते हैं और डबल टैप करें तो यहाँ पे आप देखोगे अभी इस पे भी काम नहीं कर रहा। तो ये इसके लिए एक बग है जो कि बाकी अदर कस्टम रोम पे हमें वर्किंग देखने को मिला था। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है वॉलपेपर एंड स्टाइल, यहाँ पे ये आपको वर्किंग देखने को मिलता है। आप आसानी से यूज कर पाओगे सारे फीचर्स को, कोई भी कमी देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पे जो भी वॉलपेपर चाहिए आप जाओ स्टोर पे, जो भी आपको चाहिए उसे आप पिक करो और अप्लाई कर दो। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे अन टू टू को यहाँ अप्लाई कर दूँ, क्योंकि वॉलपेपर अभी मैंने यहाँ पे डाला नहीं है, तो यहाँ पे आप देखोगे सिस्टम के कलर्स में क्या बदलाव आता है। तो ग्रीन ग्रीन हो चुका है पूरा, क्योंकि इसका जो ग्राफ है वो ग्रीन पे रहता है और सिस्टम का जो कलर है वो भी थोड़ा सा ग्रीनी टाइप का अब हो चुका है। तो इस तरीके से आपको चेंज देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पे extra dim, system controller, haptics वगैरह सब कुछ सिमिलर देखने को मिल जाएगा। सिक्योरिटी के अंदर आपको यहाँ पे फिंगरप्रिंट का सपोर्ट मिलता है जो कि काम कर रहा है और मैंने आपको पहले ही दिखा दिया है। बाकी प्राइवेसी, सेफ्टी, इमरजेंसी और पासवर्ड अकाउंट वगैरह जो आते हैं वो सब आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो नॉर्मल से भी कस्टमाइजेशन है, अभी कई सारे फीचर्स ऐड होने बाकी है जो कि इन फ्यूचर हमें देखने को मिलेगा। अगर हम होम स्क्रीन पे आते हैं और इसके लॉन्चर पे जाते हैं तो आपको पिक्सल का ही लॉन्चर देखने को मिल जाता है। एट अ ग्लांस पे टाइप करने के बाद यहाँ पे आप देखोगे कि ये सारे जो नेम है अभी भी यहाँ पे ब्लैंक है, यानी ऐड नहीं हुए, तो मे बी नेक्स्ट अपडेट में ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शंस तो है बट अभी यहाँ पे नाम शो नहीं कर रहा, तो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। अगर प्ले स्टोर की बात करें कि ये सर्टिफाइड है या नहीं, तो आ जाते हैं सेटिंग्स के ऊपर और आप देखोगे बाय डिफ़ॉल्ट ये सर्टिफाइड रहता है। तो भाई ऑफिशियल अपडेट है और ये भी फिक्स है, तो काफ़ी सही देखने को मिल गया। लेकिन ऐसा नहीं कि रोम आपको परफेक्ट मिलता है, कमियाँ यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पे जो कैमरा आपको दिया गया है वो कैमरा गो देखने को मिलता है जो कि काम कर रहा है, और आप चाहो तो जीकेम वगैरह भी है जो डाल सकते हो। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लेना भाई, ताकि इसी तरह का रेगुलर अपडेट आपको देखने को मिल सके। बाकी अगर परफॉर्मेंस की बात करें कि कैसा निकल के आता है तो स्विच करते हैं हम डिटेल्स के ऊपर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सिंगल और मल्टी कोर का रिजल्ट है जो कि गीकबेंच फाइव का है, और इसके बाद यहाँ पे आपको एल वन देखने को मिलता है, तो अमेजन प्राइम, नेटफ्लिक्स वगैरह में बेनिफिट आपको मिल जाएगा। और इस रोम को जब आप फ्लैश करोगे ना तो आपको बाय डिफॉल्ट कोई भी फाइल मैनेजर देखने को नहीं मिलता, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो मैंने अलग से गूगल वाई फाइल्स है जो डाउनलोड किया है, तो आप जो भी चाहो फाइल मैनेजर आप डाउनलोड कर सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा, क्योंकि डिफ़ॉल्ट ये देखने को नहीं मिलेगा तो कंफ्यूज मत हो जाना। यहाँ पे आप अनटू स्कोर देखोगे जो कि काफ़ी अच्छा है, जैसा कि बाकी अदर कस्टम रोम और मी वाई पे आता है सेम वही टाइप का आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जिसमें थ्री परसेंट का बैटरी ड्रॉप है, टू पॉइंट सेवन परसेंट का हीटिंग है। तो ये सब कुछ तो सही लगा जो कि काफ़ी सही है, लेकिन सबसे बड़ी कमी आपको आगे देखने को मिलेगा। ये है हमारा सीपीयू टोटल जो कि 73% गया है, जो कि ओवरऑल मैं कहूँगा फर्स्ट अपडेट तो सही है, ठीक है, जबकि बाकी अदर रोम काफ़ी अच्छा प्रोवाइड कर रहे थे, बट ये 73 है तो इसमें कोई ज़्यादा शिकायत मैं नहीं कहूँगा। फर्स्ट अपडेट है तो आगे चल के ये फिक्स होगा ही होगा। चार्जिंग स्पीड मुझे यहाँ पे हल्का सा जो स्लो लगा है, जैसा कि आप देख पा रहे हो, तो चार्जिंग में अभी इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है जो कि आगे चल के शायद देखने को मिलेगा। और सबसे बड़ी कमी की जो मैं बात कर रहा था वो ये है हमारा stand by battery drop. Battery drop इतना ज़्यादा है जो भयंकर यहाँ पे है, जैसे कि टंकी में छेक हो गया हो कुछ उस तरीके से।
जैसे कि आप देखो यहाँ पे 100% बैटरी है और जब मैं मॉर्निंग पे चेक करता हूँ तो ये 59 आ जाता है, यानी भाई फुल नाइट में करीब करीब यहाँ पे 40% के आसपास का बैटरी ड्रॉप हुआ है, जो कि भाई बहुत बड़ी बात है। और जब बैटरी ड्रॉप होता है ना तो फ़ोन हल्का फुल्का हीट भी होता है, वार्म भी होता है। तो ये एक बग है जो कि उम्मीद करते हैं कि नेक्स्ट अपडेट में जल्दी फिक्स कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे बैटरी के मामले में बहुत पुअर होने वाला है। और जब मैं इसे वन डे कंप्लीट यूज कर लेता हूँ तो आप देखोगे इसका परफॉर्मेंस थोड़ा सा बेटर हो चुका है और 90 के आसपास का रिजल्ट गया है। तो यहाँ पे इंप्रूवमेंट तो है, लेकिन बस बैटरी फिक्सिंग में काफ़ी ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है और मे बी इसी की वजह से आप इस रोम को इग्नोर करोगे। फिलहाल इसे यूज करते हुए मेरे दो दिन हो चुके हैं और दो दिन से मैं यूज कर रहा हूँ, तो कुछ इशूज की वजह से मैं सोचा कि चलो एक दिन और वेट कर लेते हैं, क्या पता स्टेबल हो जाए, बट स्टिल मुझे सेम बैटरी ड्रॉप देखने को मिला है। तो यहाँ पे बैटरी बैकअप में बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है। रही बात यहाँ पे इनका बूट एनिमेशन, तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा है Octavi का। और बाकी यहाँ पे जितने भी ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं, कैमरा ब्लॉक, माइक ब्लॉक वगैरह, हॉटस्पॉट, शेयर बाय नियर वगैरह, ये सब कुछ आपको देखने को मिलता है। तो ये इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाला। लेकिन अगर हम बात करते हैं बूट एनिमेशन की, तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। तो चलिए चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बूट एनिमेशन काफ़ी हद तक सिमिलर ही है, पहले जैसा ही है, बट थोड़ा थोड़ा आपको यहाँ पे चेंज देखने को मिलेगा। तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे बूट एनिमेशन देखने को मिलता है। I hope कि ये पूरा डिटेल मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। फिर भी क्वेश्चन या डाउट रह गया हो तो आप कमेंट बॉक्स का यूज कर सकते हो या telegram वगैरह भी ज्वाइन हो सकते हो। तो ये रहा टोटल अपीयरेंस बूट एनिमेशन का, और यहाँ पे क्लॉक भी काफ़ी अच्छे तरीके से अपेयर हो रहा है। तो हर जगह एनिमेशन वगैरह सब कुछ वर्किंग है, छोटे मोटे बग है, लेकिन सबसे बड़ा बग मुझे देखने को मिला बैटरी का। ठीक है, सो I hope कि आप सपोर्ट दिखाओगे, शेयर करोगे। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।